डियर फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल करंट इश्यू पर स्वागत है। दोस्तों, free tablet smartphone वितरण संबंधी कुछ आदेश है, उसको आइए समझ लेते हैं। देखिए, डियर मिथिलेश यादव ने अभी हमें Instagram पर शाम को ही उनके कॉलेज में ये नोटिस लगा हुआ था, उन्होंने ये भेजा है। जैसा कि आप देख सकते हैं, उनका कॉलेज ये है जैन पब्लिक, जैन पॉलिटेक्निक बड़ौत बागपत में पड़ता है, जो कि दिगंबर जैन पॉलिटेक्निक है। तो उन देख सकते हैं आप तेईस बारह दो हज़ार इक्कीस आज की डेट में उनके कॉलेज में नोटिस लगी थी, जिसमें ये इन्फॉर्मेशन दी थी। तो इसमें जो पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो आपके सामने मैं रखता हूँ। देखिए, बहुत से स्टूडेंट के कमेंट ये हैं कि हमारे कॉलेज को नहीं लिया गया, हम उसमें चयनित नहीं हुए। तो दोस्तों, मैं पहले ही आपको बता दिया था और अब भी बता रहा हूँ कि एक डिस्ट्रिक्ट से टोटल 200 स्टूडेंट को ही लिया जा रहा है। तो उसमें पॉलिटेक्निक को या फिर अदर टेक्निकल, नॉन टेक्निकल सभी स्टूडेंट को ले जाया जा रहा है। तो 201 डिस्ट्रिक्ट से स्टूडेंट को ले जाना है। तो इसी प्रकार आप देख सकते हैं, जैसे कि इस कह सकते हैं कि पॉलिटेक्निक कॉलेज जैसे जैन दिगंबर हमने आपको दिखाया, तो ये जो आपका है इस कॉलेज से टोटल देख सकते हैं 22। देखिए, बहुत ज़्यादा ये क्लियर नोटिस दोस्तों नहीं दिख रही है, क्योंकि स्टूडेंट जो भेजा था वो भी बहुत क्लियर नहीं थी। ठीक है, तो मैं इसको पॉइंट में बता देता हूँ, इसमें आवश्यक क्या है ये इसमें बता देता हूँ, जिससे मतलब सभी ये कॉलेज के स्टूडेंट पर लागू होगा, ये चीज़ आप समझ लीजिए। तो यहाँ पर बताया गया जैसे कि प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट से 200 छात्र छात्राओं को प्रतिभाग करेंगे, जिसमें से संस्था से 22 छात्रों को चयनित किया गया। अर्थात इस जैन दिगंबर जो हमें पॉलिटेक्निक बता रहा हूँ बड़ौत बागपत से, वो पॉलिटेक्निक का कॉलेज जो है उसमें से 22 छात्र को चयनित किया गया है। ठीक है, तो ये भी है कि जो चयनित छात्र होंगे, पहले पॉइंट समझिए, जो चयनित छात्र होंगे उन चयनित छात्र छात्राओं को उनके द्वारा दिए गए मोबाइल नंबर पर भी सूचित किया जा रहा है और सूचित किया जाएगा। ये समझ लीजिए, अगर आपका नाम होगा तो आपके कॉलेज के द्वारा आपको सूचित किया जाएगा। चूँकि कुछ स्टूडेंट कर रहे हैं, हमें नहीं बताया जा रहा, तो दोस्त आपके कॉलेज में किसी स्टूडेंट का नाम नहीं होगा या होगा तो आपका नाम नहीं होगा, अन्यथा आपको सूचित किया जाता है। चूँकि ये टीचर्स के, आपके स्टाफ की, ये उनकी मतलब की जिम्मेदारी है, उन्हें ही ये सारी चीज़ें करना है। ठीक है, उनको ये दिया गया है आदेश। तो उक्त tablet smartphone वितरण में आप देख सकते हैं 22 छात्र छात्रा वो वहाँ के हुए हैं। उसमें मेन इंपॉर्टेंट है कि इसमें शर्त और बिंदु क्या है। तो इसमें ये कह रहे हैं दोस्त, शर्त और बिंदु के अनुसार आवश्यक प्रपत्रों सहित संस्था कार्यालय से दिनांक तेईस बारह को दोपहर दो बजे तक अपना पहचान पत्र प्राप्त करना सुनिश्चित करें। कुल मिलाकर ये बड़ौत बागपत जो पॉलिटेक्निक है वहाँ पर उन्होंने आज की ही डेट में आपको एक प्रमाण कह सकते हैं पहचान पत्र दिया है। तो अब आपके कॉलेज में भी आपको एक पहचान पत्र दिया गया होगा, जिन जिन कॉलेज में स्टूडेंट का नाम होगा आपके कॉलेज के द्वारा दिया गया होगा आज की डेट में, या आपको कल की डेट में ही 24 तारीख को आपको लखनऊ जाना है तो कल की डेट में ही हो सकता है जब आप जाते रहें तभी साथ में आपको पहचान पत्र दिया जाए। तो ये जानकारी आपको दे दी गई हुई। इसमें देखिए, पहला पॉइंट ये है कि संस्था में चयनित छात्र छात्राओं को उक्त कार्यक्रम में प्रतिभाग करने हेतु अपने अभिभावकों से लिखित अनापत्ति प्रमाण पत्र अनिवार्य रूप से साथ ले जाना है। दूसरा पॉइंट ये है कि संबंधित छात्र छात्राओं को कार्यक्रम में प्रतिभाग करने हेतु संस्था स्तर पर परिचय पत्र जारी कराया जाएगा। जैसा कि हमने बताया, एक परिचय पत्र आपको कॉलेज के द्वारा मिले जाएगा, उसको आपको ले जाना है, उसको कॉलेज से जरूर आपको लेना है और उसको अपने साथ में आपको रखना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रहे।
थर्ड पॉइंट ये है कि 24 बारह 2021 को ये उनकी इन्फॉर्मेशन है, ये बागपत जो पॉलिटेक्निक है उनकी इन्फॉर्मेशन है कि आप सुबह नौ बजे आ जाइएगा चौबीस तारीख को, अर्थात कल की डेट में शुक्रवार को, और मैं चौबीस तारीख शुक्रवार को सुबह नौ बजे बस यहाँ से बागपत से चलेगी और लखनऊ पहुँचेगी। इसी प्रकार से सभी डिस्ट्रिक्ट में मॉर्निंग में आपकी बस निकलेगी और वो चौबीस तारीख को ही लखनऊ पहुँच जाएगी। फिर पच्चीस को वो सारा जो आपका प्रोग्राम वहाँ पर है tablet स्मार्टफोन देने का, वो ससमय हो सके, इसलिए आपको चौबीस को ले जाया। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें है ठंड है, इसलिए आपको ये थर्ड पॉइंट, फोर्थ पॉइंट ये है कि जो भी छात्र छात्रा जाएँ वो ठंड से बचाव हेतु अपने स्तर से, वहाँ पर कोई स्वेटर या कंबल नहीं मिलने वाला, तो अपने स्तर से कपड़े, कैप, कंबल आदि यात्रा के दौरान अपने भोजन की व्यवस्था अपने स्तर से जरूर कर लें। देखिए यहाँ से लखनऊ तक आपको अभी रास्ते में कुछ नहीं मिलने वाला है, या फिर कह सकते हैं अपने स्तर पर आपको व्यवस्था रखनी चाहिए कि कम से कम स्वेटर, कंबल, कैप, ये सारी चीज़ें आप रखेंगे, खाने पीने के भी अपने स्तर से कुछ काम कर लें। वहाँ जाने पर व्यवस्था रहेगी आपके खाने पीने की, लेकिन यहाँ से आप जब जाएँ तो सारी व्यवस्था करें। इसमें यही इन्फॉर्मेशन है और मैंने पहचान पत्र वाली जो बात कही वो आपके लिए इंपॉर्टेंट थी कि अपने कॉलेज से कॉन्टैक्ट करें। जो स्टूडेंट कह रहे हैं मेरा नाम नहीं है, तो बिल्कुल साफ सी है कि अगर आपका नाम नहीं आपके कॉलेज के द्वारा बताया जा रहा है या आपके कॉलेज का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही, तो इसका मतलब कि आपके कॉलेज के द्वारा आपके स्टूडेंट आपके कॉलेज के सिलेक्ट नहीं हुए, बात यह है। ठीक है, जिस कॉलेज के स्टूडेंट सेलेक्ट हुए, जैसे मॉर्निंग में मैंने बताया कि आप देख रहे थे कि वहाँ पर मिर्ज़ापुर पॉलिटेक्निक के बहुत से स्टूडेंट को वहाँ पर सिलेक्ट किया गया था, एक सौ तिरसठ स्टूडेंट को वहाँ से ले जाया जा रहा है। ठीक है, तो सभी कॉलेज के द्वारा ले जा रहा है। अब बहुत से डिस्ट्रिक्ट में बहुत से पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं, तो कुछ ही कॉलेज को ले जाया जा सकता है, चूँकि मैक्सिमम एक डिस्ट्रिक्ट से दो ही कॉलेज, दो सौ ही स्टूडेंट को ले जाया जा सकता है। ये चीज़ आप समझ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें समझ चुके होंगे। डियर इस समय कौन, मिथिलेश यादव जी ने भेजा था इसको, ठीक है, इसके लिए उनको थैंक्स। अगर आपके पास भी कोई इन्फॉर्मेशन आती है आपके कॉलेज में इस तरह रिलेटेड, या फिर कोई भी आपके एग्जाम या फिर उस प्रकार से आती है, तो आप तुरंत आप Instagram पर भेज सकते हैं, जिससे आगे कोई स्टूडेंट को इन्फॉर्मेशन मिल सके और वो भी जानकारी जान सके। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, आप आराम से जाइए, हैप्पी जर्नी, और आप अच्छे से tablet स्मार्टफोन आसानी से लेकर आइए, लेकिन अपना ध्यान रखते हुए स्वेटर, कंबल, ये सारी चीज़ें ज़रूरी है, चूँकि ठंड है, अन्यथा tablet स्मार्टफोन के चक्कर में आपको ठंड लग सकती है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर आप पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कोई प्रॉब्लम हो तो आप इंस्टा पे बताइएगा। धन्यवाद।